इस्सेक न्यूटन की कहानी प्रेरणादायक है। वे एक ऐसे वैज्ञानिक थे जिनका योगदान विज्ञान और गणित के क्षेत्र में अमूल्य है। इस्सेक न्यूटन का जन्म 25 दिसंबर 1642 को इंग्लैंड के एक छोटे से गांव में हुआ था। उनका बचपन कठिनाइयों से भरा था, क्योंकि उनके पिता का निधन उनके जन्म से पहले ही हो गया था और उनकी मां ने दूसरी शादी कर ली थी। न्यूटन की प्रारंभिक शिक्षा सामान्य थी, लेकिन उन्हें किताबें और विज्ञान में गहरी रुचि थी। 1665 में जब इंग्लैंड में प्लेग की महामारी फैली तो न्यूटन को अपनी पढ़ाई छोड़कर घर लौटना पड़ा। इस समय का उन्होंने उपयोग वैज्ञानिक शोध में किया। यहीं पर उन्होंने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का प्रारंभिक रूप विकसित किया। कहा जाता है कि जब वे एक सेब के पेड़ के नीचे बैठे थे, तब एक सेब उनके सिर पर गिरा और इस घटना ने उन्हें गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत पर विचार करने के लिए प्रेरित किया। न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत, गति के तीन नियम और प्रकाश के बारे में महत्वपूर्ण खोजें की। उनकी प्रसिद्ध पुस्तक प्रिंसिपिया में उन्होंने गणितीय नियमों के आधार पर दुनिया की भौतिकी को समझाया। ये पुस्तक विज्ञान के इतिहास में एक मील का पत्थर साबित हुई। न्यूटन का जीवन इस बात का उदाहरण है कि कठिन परिस्थितियों के बावजूद यदि किसी के पास धैर्य, जिज्ञासा और समर्पण हो तो वे महानता हासिल कर सकते हैं। उनके द्वारा किए गए कार्य आज भी विज्ञान की नींव बने हुए हैं।